मॉन्स्टर के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जो इंस्पेक्टर लुंगे था, वो पूरी तरीके से अब ये सोच चुका था कि अब जितने भी मर्डर केस हो रहे हैं, वो सब कुछ डॉक्टर तेनमा से जुड़े हुए हैं। इसीलिए वो अपनी पूरी फोर्स लेके डॉक्टर तेनमा के हॉस्पिटल में पहुंच गया था, लेकिन कैसे तैसे करके तेनमा वहां से भाग गए थे। और साथ ही में कहानी पांच महीने बाद की भी दिखाई गई थी। तो आखिर इन पांच महीनों में क्या हुआ, इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर नाइन की शुरुआत होती है, जहाँ पे वही सीन वापस से दिखाया जाता है कि कैसे डॉक्टर तेनमा बस बच बच के उस जगह से जा रहे थे और साथ ही में अखबार के अंदर उनकी फोटो भी आई हुई थी कि डॉक्टर तेनमा है, वो एक मर्डरर है, वो काफी सारे लोगों को मारते जा रहे हैं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि एक छोटी सी बच्ची बारिश के अंदर खेल रही है, सीढ़ियों पे बार बार में उतर रही है, चढ़ रही है। ये एक इन्वेस्टिगेशन वाली जगह है जहाँ पर लोगों को लाके इन्वेस्टिगेशन किया जाता है। इस वक्त हम डिटेक्टिव लुंगे को यहाँ पे देखते हैं, जिनके सामने एक आदमी बैठा था। वो इस आदमी के बारे में सब कुछ बताने लगता है कि कैसे ये एक एक्स आर्मी मेंबर है जिसने काफी सारे मिशन के अंदर बहुत अच्छा काम किया है और इनका परफॉर्मेंस हमेशा से ही बहुत अच्छा है। ये इस वक्त अभी गन चलाना सिखाते हैं और इनके यहाँ से निकले हुए स्टूडेंट बहुत ही होनहार स्टूडेंट है, जिनका नाम ह्यूगो था। वो ह्यूगो से पूछते हैं कि मैं आपसे किसी इंसान के बारे में पूछना चाहता हूँ, यानी कि ये जो एक्स आर्मी मेंबर है इन्हें यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन के लिए लाया गया था अपने एक स्टूडेंट के लिए। ह्यूगो जो कि गन चलाना सिखाते हैं, तो लुंगे जो था वो अपने सामने से डॉक्टर तेनमा की फोटो दिखा के इनसे पूछते हैं कि ये स्टूडेंट कैसा था, ये कैंची चलाने में तो बहुत अच्छा था क्योंकि एक डॉक्टर था, ये गन चलाने में कैसा था। लेकिन जो ह्यूगो थे वो डॉक्टर तेनमा के बारे में कुछ भी नहीं बोलते। और इसी के साथ में कहानी पांच महीने वापस से पीछे चली जाती है, जहाँ पे हम देखते हैं कि डॉक्टर तेनमा इस वक्त गन चलाना सीखना चाहते थे और वो इन्हीं आर्मी मेंबर के पास में आए थे, यानी कि ह्यूगो के पास में। ह्यूगो कहते हैं कि बताओ तुम्हें कितना कुछ चलाना आता है, जहाँ पे तेनमा कहते हैं कि नहीं मुझे कुछ भी नहीं आता। जहाँ पे ह्यूगो कहते हैं कि यहाँ पे जो भी आता है वो थोड़ा बहुत तो सीख के आता है, ऐसा अभी तक कोई भी इंसान नहीं आया है जिसने गन को अभी तक टच भी नहीं किया है। लेकिन डॉक्टर तेनमा उन्हीं में से एक थे जिन्होंने आज तक गन को टच भी नहीं किया और वो गन चलाना इसलिए सीखना चाहते थे क्योंकि अब तो हमें पता चल ही गया था कि जोहान कभी भी कुछ भी किसी को भी मार सकता था और डॉक्टर तेनमा कहीं ना कहीं उसे बदला लेना चाहते थे या उसे ढूंढना चाहते थे, तो सबसे पहले खुद की प्रोटेक्शन के लिए उन्हें गन चलाना तो सीखना ही था। तो ह्यूगो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करता है, डॉक्टर तेनमा को एक रस्सी कूदने के लिए देता है और कहता है कि तुम्हें बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करना पड़ेगा जैसे कि वो लड़की कर रही है। अब डॉक्टर तेनमा के सामने एक छोटी सी बच्ची थी जो कि कंटिन्यूसली रस्सी कूदती जा रही थी। डॉक्टर तेनमा से पहले तो नहीं कूदा जा रहा था, लेकिन धीरे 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 प्रैक्टिस करते करते अब डॉक्टर तेनमा भी अच्छे से करने लगे थे, लेकिन काफी ज्यादा थक भी गए थे। वो जमीन पर लेट के सो जाते हैं और ये बच्ची कंटिन्यूसली बस डॉक्टर तेनमा को देखती ही रहती है, लेकिन उनसे बिल्कुल भी बात नहीं करती। तेनमा इस बच्ची को कहता है कि ये देखो, ये बर्ड बहुत ही रेयर बर्ड है जो कि हमेशा अपने बच्चों के लिए खाना वगैरह ढूंढती रहती है, साथ ही में बहुत मेहनत भी करती है। ये छोटी सी बच्ची उस बर्ड को भी देखती है और साथ ही में बस डॉक्टर तेनमा को देखती है, लेकिन कभी भी किसी चीज का रिस्पॉन्स नहीं देती। यहाँ हम देखते हैं कि जो ह्यूगो थे वो अपने स्टूडेंट्स के लिए खाना भी बनाया करते थे, खुद के लिए भी बनाते थे तो बाकी स्टूडेंट्स के लिए भी बना देते थे। अब डॉक्टर तेनमा का प्रीवियस एक्सपीरियंस काफी ज्यादा बिगड़ा हुआ था क्योंकि वो जस्ट अभी अभी कई सारे मर्डर देखकर आए थे और इतनी ज्यादा अभी मेहनत भी कर ली थी उन्होंने, तो वो कुछ भी नहीं खा रहे थे। तो ह्यूगो बताते हैं कि ये एक ट्रेनिंग का हिस्सा ही है, तुम्हें खाना पड़ेगा। जबरदस्ती डॉक्टर तेनमा बस थोड़ा सा सूप पी लेते हैं। ये बच्ची खाना खाने के बाद में उठ के यहाँ से चली जाती है, लेकिन कभी भी किसी से ना तो बात करती है ना स्माइल पास करती है। डॉक्टर तेनमा पूछ ही लेते हैं कि क्या ये आपकी बेटी है या आपकी ग्रैंड डॉटर है, आखिर है कौन? जहाँ पे ह्यूगो बताते हैं ये मेरी कोई भी नहीं लगती है, मैं म्यांमार के अंदर एक मिशन के ऊपर गया था, मैं एक घर के अंदर घुसा।
घुसा और वहाँ पे काफी सारे लोग थे। इसी के साथ में एक लेडी थी जो कि मुझे शूट करने वाली थी। वो लेडी मुझे शूट करती है इससे पहले कि मैंने उसे शूट कर दिया और वहीं पे मुझे ये डरी हुई बच्ची मिली, जिसके बाद मुझे लगा कि आखिर अब इस बच्ची का क्या किया जाना चाहिए, यहाँ पे छोड़ना इसे ठीक नहीं रहेगा। इसी चक्कर में ह्यूगो इस बच्ची को अपने साथ में यहाँ पे ले आए। अब इस बच्ची ने अपनी आंखों से देखा था इस आदमी को अपनी माँ को मारते हुए, इसी कारण ये बच्ची इस आदमी से काफी ज्यादा नफरत करती है और शायद अब पूरी जिंदगी नफरत करती ही रहेगी। न जाने कब वो ह्यूगो को माफ कर पाएगी। ये चीज सुन के डॉक्टर तेनमा को भी बहुत अजीब लगता है कि आखिर क्या क्या चीजें देखनी पड़ती है बच्चों को भी और बड़ों को भी। जब ह्यूगो अपना खाना खत्म करके यहाँ से चले जाते हैं तो छोटी बच्ची वापस से लौटती है, सारे बर्तन वगैरह इकट्ठे करती है और उन सबको वॉश करती है। नेक्स्ट डे तेनमा वापस से अपनी प्रैक्टिस के अंदर लग जाते हैं और इस बार कहीं ना कहीं वो अपना मन इस जगह पे लगाने लग गए थे, क्योंकि आज उन्होंने जितनी भी प्रैक्टिस करी थी तो उसके बाद में वो भर भर के बहुत सारा खाना खाते हैं। वो वापस से अपनी प्रैक्टिस पे लगते हैं, जहाँ पे अब वो डंबल से भी प्रैक्टिस करते हैं, रनिंग की भी प्रैक्टिस करते हैं और इसी के साथ हम देखते हैं कि एक बार भागते भागते गलती से वो एक खड्डे के अंदर गिर गए, जहाँ पे ये छोटी सी बच्ची थोड़ी सी अप्रोच करती है, अपना हाथ आगे बढ़ाती है और तेनमा को ऊपर की तरफ भी उठाती है। कुछ दिन गुजर गए थे जहाँ पे अब ह्यूगो तेनमा को सीधा गन चलाने के लिए उसी जगह पे ले गया था जहाँ पे वो सबको प्रैक्टिस करवाया करता था। वो गन्स के बारे में बताता है, तेनमा को सिखाता है कि आखिर उसे कितने सेकंड्स के अंदर क्या क्या चीजें करनी है। लगभग तीन सेकंड के अंदर अंदर अगर उसने किसी को शूट नहीं किया तो वो खुद भी शूट हो सकता है, तो उसे थोड़ी सी हाथ में फुर्ती रखनी होगी और साथ ही में निशाने बिल्कुल सही तरीके से लगाने होंगे। उसे झटके भी लग सकते हैं, लेकिन अपना हाथ पीछे नहीं करना। एक दिन ऐसा आता है जब तेनमा अपने हाथ से खुद डिश बनाता है। उसे जापानीज खाना बहुत पसंद था क्योंकि वो एक जापानीज पर्सन था, तो वो एक जापान की डिश बनाता है जिसे कि चॉपस्टिक से खाना होता है। अब ये जो छोटी सी बच्ची थी वो तो चॉपस्टिक से खाना सीख गई थी, लेकिन जो ह्यूगो थे वो एक इंग्लिश पर्सन थे, इसी के कारण उनको तो चॉपस्टिक से खाना बिल्कुल नहीं आता। इसी कारण सारा खाना बार बार में नीचे गिरता रहता है और सब लोग हंसते भी रहते हैं। यहाँ पे ह्यूगो ने डॉक्टर तेनमा को गोली चलाना तो सिखाया था, इसी के साथ में जो गन थी उसे असेंबल और डिसेंबल करना भी सिखाया था कि अगर वो कहीं पे बाहर जाए तो पूरी गन को तो साथ में लेके नहीं जा सकता, तो अलग अलग पार्ट्स को एक साथ में रख लिया जाए, उसके बाद में उसे वापस से कैसे बनाया जाए ये भी डॉक्टर तेनमा ने सीखा था। एक दिन की बात थी जब डॉक्टर तेनमा अपनी रनिंग कर रहे थे तभी वो छोटी सी बच्ची को देखते हैं जो कि एकदम से शांत बैठी थी। तो डॉक्टर तेनमा आके पूछ ही लेते हैं कि तुम्हें क्या हुआ। पता चलता है कि इस बच्ची के हाथ में एक छोटे से बर्ड का बच्चा है और ये बच्ची चाह रही थी कि इस बर्ड को अपने साथ ही रखा जाए, लेकिन डॉक्टर तेनमा मना कर देते कि ये छोटा सा बर्ड हमारे साथ में नहीं रह सकता, अगर रहा तो ये मर जाएगा, इसे वापस से अपनी जगह पे रखना होगा। लेकिन ये बच्ची उसे लेके भाग जाती है तो डॉक्टर तेनमा उसे रोक देते हैं और कहते हैं कि इसका जिंदा रहना ज्यादा जरूरी है। बच्ची भी बात मान जाती है और डॉक्टर तेनमा को उस छोटे से बर्ड को दे देती है। डॉक्टर तेनमा उस बर्ड को जाके वापस से अपने घोंसले में रख देते हैं, जहाँ पे बच्ची भी स्माइल करती है, यानी कि फर्स्ट टाइम उस बच्ची ने स्माइल किया था। और अब तो डॉक्टर तेनमा के निशाने भी बहुत अच्छे लग रहे थे। सीन वापस से प्रेजेंट के अंदर आ जाता है जहाँ पे डिटेक्टिव लुंगे अब ह्यूगो से पूछते हैं कि आपका स्टूडेंट कैसा था, आखिर वो क्या करना चाहता था, आपको भी अच्छी तरीके से पता है कि वो एक क्रिमिनल था, तो क्या आप बता सकते हैं कि आखिर वो कहाँ पर गया है। लेकिन ह्यूगो अपने स्टूडेंट्स के बारे में कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन देना सही नहीं समझता है और खासकर जब वो डॉक्टर तेनमा जैसा स्टूडेंट हो तो, तो कभी भी नहीं। वो बताते हैं कि डॉक्टर तेनमा एक बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट थे, उनका निशाना बहुत ही अच्छा था, वो बहुत कॉन्सेंट्रेट होकर अपना काम किया करते थे और वो कहाँ गए हैं इसके बारे में मैं आपको कुछ भी नहीं बता सकता। हमें एक पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे डॉक्टर तेनमा ने पांच महीने के लगभग ट्रेनिंग करी और जाने से पहले एक लेटर भी लिखा। उसमें लिखा कि अब यहाँ पे मेरा समय पूरा हुआ, मुझे यहाँ से जाना होगा और साथ ही में अब तो जापानीज डिश भी आपको खुद को बनानी होगी, मैं हमेशा आप लोगों को याद रखूंगा। कोर्स की फीस मैंने रख दी है। जाने से पहले तेनमा काफी सारे पैसे ह्यूगो के लिए छोड़ के जाता है और अपनी बनाई हुई डिश भी बना के जाता है। ये छोटी सी लड़की तो वापस से चॉपस्टिक से खाती है, लेकिन ह्यूगो जब खाना नीचे गिरा देता है तो पहली बार ये लड़की बहुत जोर जोर से हंसती है, यानी कि इतने टाइम बाद ये लड़की हंसी। दोनों का बॉन्ड बहुत अच्छा हो चुका था और ये सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर तेनमा के कारण हुआ था, उनके यहाँ पे रहने के कारण हुआ था। अब जब सीन प्रेजेंट के अंदर आता है तो डिटेक्टिव लुंगे कहता है कि अब जब तुम कुछ बता ही नहीं रहे हो तो फिर आप यहाँ से जा सकते हैं, बाकी हमें जानना बहुत जरूरी है कि वो कहाँ पर है। लेकिन जो ह्यूगो थे वो कुछ भी नहीं बताते और वहां से चले जाते हैं। बाहर जाते जाते हम देखते हैं कि वो छोटी सी बच्ची ह्यूगो का हाथ पकड़ के जा रही थी, मानो कि अब उसने ह्यूगो को माफ कर दिया है और एक्सेप्ट भी कर लिया है अपने पेरेंट्स की तरह। ह्यूगो भी इस चीज को देख के बहुत इमोशनल हो जाता है और उसे बिल्कुल अपनी बच्ची के जैसे हाथ पकड़ के वहां से ले जाता है। साथ ही में लास्ट में हम डॉक्टर तेनमा को भी देखते हैं जो कि एक ट्रक के अंदर बोरी के अंदर छुपे हुए बैठे थे। अब वो कहाँ जा रहे हैं ये गाइस आगे पता चलेगा। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर टेंथ की शुरुआत होती है, जहां एपिसोड के स्टार्टिंग में हम एक ऐसे अड़ियल आदमी को देखते हैं जो कि बारटेंडर को कहता है कि आज उसने चेरी नहीं डाली उसके ड्रिंक के अंदर। बेचारा बारटेंडर भूल गया था गलती से और वो वापस ही चेरी डाल के दे देता है। जिसके बाद हम इसी आदमी को देखते हैं जो कि कहता है कि आज इसे एक नए मिशन के ऊपर निकलना है। काफी दिनों से इसने एक घर के ऊपर नजर रख रखी थी और आज उस घर के कांच को तोड़ के वो अंदर घुस जाता है। पता चलता है कि वो एक ऐसा घर है जो कि काफी ज्यादा आलीशान है, सारा सामान ऐसा का ऐसा ही रखा है, यानी कि चोरी करने की परफेक्ट जगह है। पता चलता है कि ये आदमी एक चोर है, लेकिन जिस घर के अंदर घुसा था उस घर के अंदर मर्डर हुए थे, वो भी एक भी नहीं दो दो मर्डर। गाइस ये वही मर्डर है जो कि अब तक डॉक्टर तेनमा के सामने भी आ रहे थे और जो डिटेक्टिव लुंगे थे वो भी इनके केस को सॉल्व कर रहे थे, तो उन्हीं कपल में से ये घर भी एक था। लेकिन जैसे ये चोर एक दरवाजे को खोलने वाला था तो उसे बहुत अजीब सी फीलिंग आती है कि पहली बार लाइफ में मुझे बहुत नेगेटिव फीलिंग आ रही है कि इस दरवाजे के पीछे बहुत कुछ हो सकता है, तो मैं इसे नहीं खोलूंगा। इतनी ही देर में आवाज आती है हैंड्स अप, हाथ अपने ऊपर करो। ये आदमी डर जाता है और कहता है कि प्लीज प्लीज मुझे मत मारो ऑफिसर, मैं तो बस यहाँ पे यूं ही आया था। पता चलता है कि ये कोई ऑफिसर नहीं था बल्कि डॉक्टर तेनमा थे और इस घर के अंदर कुछ चीजें सर्च आउट करने के लिए आए थे। ये आदमी जैसे पीछे मुड़ता है तो कहता है कि अरे तुम भी तो एक इंसान ही हो, तुम कौन से ऑफिसर हो, मैं क्यों हाथ ऊपर करूं, तुम भी तो मेरे जैसे हो। लेकिन डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि अब भी के अभी हाथ ऊपर करो नहीं तो मैं गन चला दूंगा। ये दोनों आपस में बातचीत कर ही रहे थे कि इतनी देर में पुलिस के सायरन की आवाज आती है और दोनों ही फुल स्पीड से भागने लगते हैं। इस आदमी का नाम हैकल था। डॉक्टर तेनमा को लगता है कि अगर मैं अकेला भागा तो फंस जाऊंगा, इसी के कारण वो भी हैकल के पीछे पीछे फुल स्पीड से भागने लगते हैं और रुक के पूछते हैं कि क्या तुम्हें इस घर के बारे में थोड़ा बहुत भी कुछ पता है। जहाँ पे हैकल कहता है कि हाँ मुझे पता है कि इस घर में मर्डर हुआ था, लेकिन आखिर मैं तुम्हें क्यों बताऊं, इसमें मेरा क्या फायदा। तो डॉक्टर तेनमा वहां से जाने लगते हैं कि ठीक है मत बताओ कुछ भी। तभी हैकल को याद आता है कि वेट अ मिनट, तुम कौन हो, मुझे याद आ गया, तुम वही सर्जन हो जो कि बहुत ज्यादा फेमस हो रखा है, जो कि एक मर्डरर है, तुमने क्या किसी को मारा है? तो डॉक्टर तेनमा उसकी बातों पर ध्यान नहीं देते और वापस से जाने लगते हैं, लेकिन तभी यह हैकल वापस लौटता है और कहता है कि किस्मत कभी भी किसी को यूं ही नहीं मिलाती, बल्कि इसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है। उस घर के अंदर जो मर्डर हुआ है मैं उसके बारे में सब कुछ जानता हूँ और जिसने मारा है मैं उसे भी जानता हूँ। अगर तुम्हें पैसे कमाने हैं तो मेरे साथ चलो। डॉक्टर तेनमा को खैर पैसों से तो मतलब ही नहीं था, उसे तो बस मर्डरर से मतलब था। इसी के कारण वो हैकल के साथ में आ जाता है और बिल्डिंग के सामने खड़ा हो जाता है। तो डॉक्टर तेनमा पूछते हैं हैकल से कि तुम्हें कैसे पता कि इसी आदमी ने मारा है? तो हैकल कहता है कि मैं उस दिन वहीं पे था, जिसने भी उस कपल को मारा था, उस घर में रहने वाले कपल को मारा था, वो आदमी यहाँ पे छुप के आ गया था। मैंने सोचा था सही मौके पे उसको रिवील करूंगा, अब तुम पुलिस वालों को बता दो, काफी सारे पैसे ले लो और चले जाओ यहाँ से। मैं तो चला उसी घर में चोरी करने के लिए। लेकिन डॉक्टर तेनमा यहाँ पे पुलिस वालों को बताने की बजाय इसी घर के अंदर घुस जाते हैं, वो भी मर्डर से मिलने के लिए। हैकल कहता भी है कि तुम पागल हो गए हो क्या डॉक्टर, तुम्हारे साथ कुछ भी हो सकता है, तुम अंदर क्यों जा रहे हो, वो एक मर्डरर है। लेकिन डॉक्टर तेनमा नहीं रुकते। डॉक्टर तेनमा अंदर जाते हैं तो एक आदमी बिल्कुल हैरान परेशान होकर बैठा था, हाथ में गन लेके बैठा था। डॉक्टर तेनमा उसी के सामने बैठ जाते हैं और कहते हैं कि मैं उसी इंसान को ढूंढ रहा हूँ जिसने काउंसिल वाले कपल को मारा था। यह आदमी बताना शुरू करता है कि मेरा उन लोगों से बहुत अच्छा रिलेशन था, काउंसिल वाले लोगों से, वो मेरे फैमिली मेंबर जैसे थे। जहाँ पे ये आदमी एक बहुत लंबी चौड़ी स्टोरी बताता है कि उसका मदर से भी क्या रिलेशन था, इन फैमिली वालों से भी क्या रिलेशन था, काउंसिल का जो हस्बैंड था उसका किसी और औरत के साथ में अफेयर था। साथ ही में इस चश्मे वाले आदमी को एक लड़का मिला जिसका नाम एरिक था और उसी ने ही बोला कि उन आदमियों को शायद मार देना चाहिए। तब यहाँ पे डॉक्टर तेनमा समझ जाते हैं कि एरिक और कोई नहीं बल्कि जोहान ही था और उसी ने इस चश्मे वाले आदमी को प्रवोक किया था इस कपल को मारने के लिए। तो डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि तुमने इतनी छोटी सी बात पे इन दोनों कपल को मार दिया। तो आदमी बताता है कि नहीं, मैंने सिर्फ इसलिए नहीं मारा, ये लोग बहुत ज्यादा बुरे थे, इन्होंने गरीब लोगों की जमीनों को छीन लिया था और उसके बाद में उसमें खुद की फैक्ट्रियां बना दी थी। तब तो एरिक ने मुझे कह दिया था कि इन्हें मार डालो। डॉक्टर तेनमा को समझ में आ गया था कि वो आखिर यानी कि जोहान लोगों के दिमाग से कैसे खेल रहा है। जिसके बाद में डॉक्टर तेनमा जोहान के बारे में और थोड़ा बहुत कुछ पूछना चाहते थे कि आखिर एरिक से क्या तुम मिले थे, क्या वो बीस साल का लड़का था, क्या उसके बाल ब्लॉन्ड थे, तुम क्या मुझे उसके बारे में कुछ और बता सकते हो। इन्हीं बातों के बीच में जो हैकल था वो भी खुद का उल्लू सीधा कर लेता है। वो पूछता है कि क्या अगर तुम उस घर के अंदर गए हुए हो तो क्या तुम्हें तिजोरी के बारे में पता है कि वो कहाँ पर है। ये बेचारा आदमी मरने तो वाला था, इसी कारण वो बता देता है कि सेकंड फ्लोर पे तिजोरी है। तो हैकल तो वहां पे निकल जाता है। डॉक्टर तेनमा और कुछ पूछते उससे पहले ये चश्मे वाला आदमी कहता है कि मैं आपको जानता हूँ, आप डॉक्टर तेनमा है ना, आपके लिए एक मैसेज छोड़ा है। एरिक ने कहा है कि सेकंड फ्लोर पे उस कमरे के अंदर एक तस्वीर के पीछे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज छूटा हुआ है। डॉक्टर तेनमा इस आदमी से और कुछ पूछ पाते तब तक तो इस आदमी ने खुद को शूट कर लिया, क्योंकि अब ये जीना ही नहीं चाहता था। ये बोलता है कि मैंने बहुत गलत फैसला किया, मुझे शायद ऐसा कभी करना ही नहीं था, काश मैं उस आदमी की बात कभी नहीं सुनता, ना मुझे आज इतना रिग्रेट होता। और उसके बाद में वो आदमी खुद को डॉक्टर तेनमा के सामने शूट कर लेता है। डॉक्टर तेनमा पहले से तो इतने मर्डर देख रहे थे, बचा कुछ अब ये भी हो जाता है। हैकल्स फटाफट से भाग के आता है कि कहीं डॉक्टर तेनमा तो शूट तो नहीं हो गए, लेकिन ऊपर आने के बाद दिखाई देता है कि ये आदमी खुद को शूट कर चुका है, यानी कि उसने सुसाइड किया है। तो वो डॉक्टर तेनमा को लेके अब निकल जाता है। ये दोनों ही अब उसी घर के अंदर पहुंच जाते हैं। इस आदमी को तो भर भर के अपना पैसा मिल गया था और ये मनी मन कहता है कि लोग आखिर मरते क्यों हैं, अपना पैसा साथ लेके जाए ना। और डॉक्टर तेनमा उस तस्वीर को हटाते हैं जिसके पीछे उसे एक मैसेज मिलने वाला था। डॉक्टर तेनमा ये देख के काफी ज्यादा कांपने लग जाते हैं। हैकल भी आके पढ़ता है कि आखिर ऐसा क्या लिखा है, जिसपे लिखा हुआ था कि आप देखिए डॉक्टर तेनमा, आप देखिए ये मैं ही हूँ, ये सब कुछ मैं ही कर रहा हूँ। जहाँ पे डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि ये सब कुछ जोहान को करने में बहुत ज्यादा मजा आ रहा है, वो लड़का पागल हो गया है, आखिर करना क्या चाहता है। जिसके बाद तेनमा और हैकल दोनों ही यहाँ से जाने लगते हैं। हैकल कहता है कि तुम ऐसे कैसे जा सकते हो, मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी डील है, क्या तुम मेरे साथ काम करना चाहोगे? लेकिन डॉक्टर तेनमा हैकल के साथ काम नहीं करना चाहता। हैकल बताता है कि मैं तुम्हें रातों रात अमीर बना सकता हूँ, बिलीनियर बना सकता हूँ, तुम्हें बस मेरी एक बात माननी होगी, मैं तुम्हें उन लोगों के पास लेके जाऊंगा जो कभी भी हॉस्पिटल नहीं जा सकते, यानी कि अंडरवर्ल्ड वाले लोग, अगर तुम उनका इलाज करोगे तो वो तुम्हें बहुत अमीर बना देंगे। लेकिन डॉक्टर तेनमा उसकी बात सुनने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थे और आगे से आगे जाने लगते हैं। लेकिन तेनमा ने पहले ही एक ऐसे क्लाइंट को बुला लिया था जो कि तेनमा के ऊपर गन रख के उसे अपने साथ ले जाते हैं, यानी कि तेनमा को किसी का तो इलाज करना था। अब तेनमा को ये भी पता था कि वो जिसके पास भी जाएगा वो क्रिमिनल पक्का होगा। तेनमा जिसके पास जाता है वो एक लॉयर होता है जिसके हाथ पे गोली लगी होती है और काफी ज्यादा ब्लीडिंग हो रही होती है। तेनमा उसे पूछते हैं कि तुम्हें क्या हुआ है, गोली कैसे लगी और तुमने किया क्या है। जहाँ पे एक आदमी बताता है कि मैं एक लॉयर हूँ बट किसी सिचुएशन के अंदर आके मुझे गोली लग गई है। तो डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि इतना ज्यादा खून बह गया है, हमें अभी के चलना होगा, हॉस्पिटल जाना होगा, यहाँ पे इलाज नहीं हो सकता। तो इसके पीछे जो आदमी खड़ा था वो भी कहता है कि हम हॉस्पिटल नहीं जा सकते, तुम्हें जो करना है तुम्हें यही करना होगा और बहुत जल्दी करना होगा। डॉक्टर तेनमा थोड़ा राइट लेफ्ट देखते हैं तो उन्हें एक बड़ी सी गन दिखाई देती है। Doctor Tenma hand to hand relate करते हैं कि आज सुबह चार घंटे पहले जो एक बहुत बड़ा अटैक हुआ था जिसमें बारह तेरह लोग मर गए थे, क्या तुम वही हो? और डॉक्टर तेनमा का जो शक था वो बिल्कुल सही निकलता है, यही वो दो टेररिस्ट थे जिन्होंने आज लगभग बारह से तेरह लोगों को मार दिया था। तो डॉक्टर तेनमा ऐसे इंसान का इलाज करने से साफ मना कर देते हैं कि मुझे इलाज करना ही नहीं है और साइड में जाके बैठ जाते हैं। ये ब्लैक कोट वाला डॉक्टर तेनमा के ऊपर गन भी तान लेता है कि तुम्हें करना ही पड़ेगा इलाज, हम हॉस्पिटल नहीं जा सकते, अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। जहाँ पे ये जो लॉयर लेटा हुआ था वो मना कर देता है अपने आदमी को कि प्लीज इसे अभी मत मारो, मेरी जान इसी के हाथ में है, अगर तुमने इसे ही मार दिया तो मैं आखिर जिंदा कैसे बचूंगा, अगर मैं मर गया तो जरूर इसे मार देना। सीन जिसके बाद में हैकल के ऊपर शिफ्ट होता है, वो अभी भी बार के अंदर ही बैठ के मस्त दारू वारू पी रहा था क्योंकि उसने काफी सारे पैसे जो कमा लिए थे उस घर के अंदर से। लेकिन तभी दो लोग आके उसे पकड़ लेते हैं जो कि अपने उधारी के पैसे लेने के लिए आए थे। हैकल के पास इस वक्त पैसे तो नहीं थे, लेकिन टीवी के ऊपर वो वही न्यूज देखता है कि आज की डेट में दो लोगों ने जो बारह तेरह लोगों को लगभग मारा है उनके ऊपर बहुत बड़ा इनाम है, अगर कोई भी इंसान उनके बारे में बता देता है तो लगभग उन्हें तीन लाख का प्राइज मिलेगा। तभी हैकल समझता है कि यही सही मौका है अपना उधार चुकाने का। तो जिन लोगों ने हैकल के हाथ पैर पकड़ रखे थे, हैकल उन्हें कहता है कि पैसा कमाने का अच्छा तरीका है, मैं तुम्हारा पैसा चुका सकता हूँ, इन दोनों लोगों को मैं जानता हूँ कि ये कहाँ पर रुके हैं। हैकल मनी मन सोचता भी है कि वहाँ पे इस वक्त तेनमा भी है और अटका हुआ है, अगर वो फंस गया, पुलिस आ गई तो वो भाग भी नहीं पाएगा। लेकिन हैकल को क्या मतलब था तेनमा से, इसी के कारण वो इन दोनों लोगों को एड्रेस बता देता है कि इस वक्त क्रिमिनल कहाँ पे छुपे हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ तेनमा एक जगह पे बैठे थे और मना कर देता है कि मैं ऐसे लोगों का बिल्कुल भी इलाज नहीं करता जो कि मर्डरर है और उन्होंने लोगों की जान ली है। जहाँ पे आदमी कहता है कि देखो अब मुझे जीना है, मुझे मरना बिल्कुल नहीं है। तो डॉक्टर तेनमा गुस्से के अंदर आके उसी आदमी पे चिल्लाते हैं कि तुम्हें जीना है, तुम कैसे जीना चाहते हो, आखिर तुम लोगों को मार के कैसे जी सकते हो, तुमने ये चीज बिल्कुल भी अच्छी नहीं की है। जहाँ पे इंसान बताने लगता है कि हर चीज के पीछे कोई ना कोई रीजन होता है, हमने उन लोगों को मारा तो इसके पीछे भी बहुत बड़ा रीजन है। लेकिन अब डॉक्टर तेनमा को समझ में आ गया था कि इस आदमी की जान बचानी जरूरी है, इसी के कारण वो पीछे खड़े हुए आदमी के इतना चिल्लाने के बावजूद भी कुछ नहीं सुनता, यानी कि वो आदमी बार बार कह ही रहा था डॉक्टर तेनमा को कि मैं तुम्हें मार डालूंगा मार डालूंगा, लेकिन डॉक्टर तेनमा को बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता। वो बस एक कैंची और एंटीसेप्टिक मंगवाते हैं। उसके बाद में उस आदमी के हाथ में से जितना भी ब्लड निकल रहा था उसको कैसे तैसे करके रोकते हैं और उसके बाद में सुई धागा मांगते हैं ताकि वो खून को रोक सके, लेकिन सुई धागा तो था नहीं, तो डॉक्टर तेनमा स्टेपलर मंगवाते हैं और स्टेपलर से उसके हाथ को सिल देते हैं और उसके बाद में उसे उठा के लेके जाने लगते हैं कि इसका बीपी बहुत ज्यादा लो हो गया है और अगर ये इसी बीपी के अंदर रहा तो शायद मर भी सकता है या फिर पैरालाइज हो सकता है, इसे हॉस्पिटल ले जाना बहुत ज्यादा जरूरी है। पीछे ब्लैक कोट वाला आदमी बिल्कुल पागल हो रहा था कि हॉस्पिटल नहीं जा सकते हम, अगर हम गए तो हम मारे जाएंगे। लेकिन जो डॉक्टर तेनमा थे वो कहते कि या तो फिर इसे मार डालो या फिर इसे हॉस्पिटल लेके जाओ, क्योंकि इनके जो दोस्त वगैरह थे वो पहले बोल रहे थे कि वो आएंगे लेकिन बाद में वो नहीं आ पाए, यानी कि कोई भी नहीं पहुंचा इनकी मदद के लिए। तो इसका मतलब था कि अगर इस लॉयर की जान बचानी है तो हॉस्पिटल तो जाना ही होगा। जहाँ पे बीच में अब तक पुलिस की गाड़ियां आने लग गई थी, तो ये लॉयर डॉक्टर तेनमा को कहता है कि मुझे नीचे उतारो। उसके बाद में बातचीत करने लगता है कि तुम्हें आखिर ऐसा क्या मिला मुझ जैसे इंसान की मदद करके। जहाँ पे डॉक्टर तेनमा कहता है कि मुझे अभी भी पता है कि तुम्हारे अंदर थोड़ी बहुत इंसानियत बाकी है, मैं एक डॉक्टर हूँ, मुझे तुम्हारी जान बचानी पड़ी। जहाँ पे ये लॉयर अब खुद की स्टोरी बताना शुरू करता है, जिस इंसान को मारा वो एक मेयर था और उसने बहुत बुरे बुरे काम किए थे, उसने इन सारे गाँव वालों की जमीनें ले ली थी, लोगों को नौकरियों से निकाल दिया था, उसके बाद उन्हीं सबके पैसों के ऊपर अय्याशियां करने लगा। और इस लॉयर ने जिन जिन लोगों को मारा था वो कोई आम लोग नहीं थे बल्कि वो मेयर और मेयर की बॉडीगार्ड थे। लेकिन डॉक्टर तेनमा का कहना था कि अगर तुमने जिनको भी मारा वो थे तो निर्दोष ही ना, एक आदमी के चक्कर में तुमने इतने लोगों को मार दिया। कहीं ना कहीं लॉयर को समझ में आ गया था कि डॉक्टर तेनमा बहुत ही अच्छे इंसान है, क्योंकि डॉक्टर तेनमा ने ना चाहते हुए भी इस किलर को, इस क्रिमिनल की जान बचाई, तो अब डॉक्टर तेनमा का जिंदा रहना जरूरी है। इसी कारण वो डॉक्टर तेनमा को कहते हैं कि आप जाइए यहाँ से, मैं आपको जान गया हूँ, आपकी खबर न्यूज़पेपर में आ रही है, अगर आप यहाँ पे रुके तो आप पकड़े जाएंगे, आप भागिए यहाँ से। डॉक्टर तेनमा कहते हैं कि तुम्हें जिंदा रहना जरूरी है, जाओ हॉस्पिटल चले जाना और खुद का इलाज करा लेना। डॉक्टर तेनमा वहां से भाग जाते हैं और रात के अंदर वो देखते हैं कि न्यूज में आ रहा था कि ये जो वकील है, यानी कि ये जो लॉयर है और उसका जो साथी है, उन्होंने सरेंडर कर दिया, वो भी बिना फाइट के। यानी कि डॉक्टर तेनमा अगर किसी भी इंसान से मिलेंगे तो वो उस इंसान को बिल्कुल बदल के रख देंगे, वो इतने अच्छे इंसान थे। वापस ये जो हैकल था वो डॉक्टर तेनमा के पीछे पीछे आने लगता है और नई नई स्कीम्स बताने लगता है। इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड्स में, तब तक के लिए टाटा।